नमस्कार। <clears throat> बहुत कम समय में मैं आपको एक विधि बता रहा हूँ। इस विधि से अगर आप शिव पंचाक्षरी मंत्र से पूजन करेंगे बाबा भोलेनाथ का, अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में बहुत अच्छा जो है एक शांति का महसूस होगी और आप देखेंगे कि आपका मन शांत हो रहा है और आप आगे कुछ जो साधना करेंगे उसमें भी एकाग्रता बढ़ेगी। आपको क्या करना है, किसी भी सोमवार को, किसी भी सोमवार को आपके पास कोई भी पुष्प अवेलेबल हो, कोई भी पुष्प अवेलेबल हो जो आपके गार्डन में हो या फिर आप पुष्प अवेलेबल कर सकते हैं, 108 पुष्प से शिव पंचाक्षरी मंत्र से आप पुष्प पूजन करिए शिवलिंग पर। ये आपको करना है सोमवार, द्वादशी या फिर त्रयोदशी तिथि होगा, या फिर आपके हिसाब से जो वार आपकी राशि अनुसार भी आपको अच्छा लगता है, आप उस उस दिन अच्छे कार्य करते हैं, उस दिन शिव पंचाक्षरी मंत्र का जो है पुष्प पूजन करिए। इसके लिए विधि मैं आपको बताता हूँ। आप क्या करें, सुबह जो स्नाना स्नान वगैरह करके आप क्या करें कि मंदिर जाने से पूर्व अपने पूजा स्थान में एक जो है घर की जो पूजन को आप थोड़ा जल्दी करें और घर में जो आपके बाबा के फ़ोटो होंगे, कुछ भी होंगे, उनके सामने एक आप दीपक प्रकट करिए, प्रज्वलित करिए, ठीक है। जैसे जानते हैं कि दीपक के मुख पूर्व की तरफ होना चाहिए और घी का दीपक जो है आप व्यवहार में मतलब प्रज्वलित कर सकते हैं। उसके बाद ही घर में प्रार्थना करिए कि इस स्थान में जो बाबा हैं, इस जो बाबा भोलेनाथ हैं, उनके पास मैं पुष्प पूजन कर रहा हूँ, प्रभु आप भी हमारे ऊपर कृपा बनाए रखें। जो घर में आपकी जो देवा देवा देव देव है वो उनसे पहले प्रार्थना करके आप पास के किसी मंदिर में जाइए और उस सफ़ेद रंग का जो पुष्प है उसके ऊपर थोड़ा गंगा जल से ऐसे छिड़काव करिए, थोड़ा अष्टगंध दे सकते हैं, सफ़ेद चंदन या लाल चंदन भी दे सकते हैं और एक बार शिव पंचाक्षरी मंत्र जप करके एक पुष्प भोलेनाथ के ऊपर आप अर्पित करिए। और इसमें क्या होगा, 108 जो पुष्प एक एक करके अर्पित करिए। उसके बाद जो है आप 8 लोटा जल आप चढ़ा सकते हैं और भोलेनाथ जो बाबा हैं उनके पास आप कुछ फल, कुछ दक्षिणा अगर आप देना चाहे तो कोई वस्त्र, ऐसे शिव मंदिर में उस दिन आप दान करिए और जो है पंडित जी को प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लेके आप आइए, भोलेनाथ का आशीर्वाद लेके आइए। पंडित जी को जी को भी फल, वस्त्र, दक्षिणा जो देना चाहे आप दे सकते हैं। इसमें बस आप यही करिएगा कि आप कोई भी जो चीज़ है इसमें आप इतना ये ना करिएगा कि मेरे ये हो जाए वो हो जाए, ऐसे के लिए कर रहा हूँ। बस आप भोलेनाथ का थोड़ा जो है उन आपकी हृदय से प्रेम भावना से उनकी पुष्प पूजन एक बार करिए। उसके बाद क्या परिवर्तन होता है आप मुझे कमेंट करके बताइए। इतना आप करिए, मैं आपको बोल रहा हूँ। देखिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जाते हैं शिव पंचाक्षरी मंत्र से जल वगैरह चढ़ाते हैं, लेकिन आपने कभी शिव पिंडी पर अगर शिवलिंग पर आपने कभी panchakshri mantra से पुष्प पूजन नहीं किया है तो आप एक बार करके देखिए। करने के बाद आपके जीवन में जो परिवर्तन होता है हमें आप बताइए, ठीक है। ऐसा ही वीडियो आप जानने के लिए, देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करके रखें। अगर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके जाइए और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अवश्य ही लाइक और शेयर करना। जय भोलेनाथ की।